Film producer, film director, choreographer आज सबसे ज्यादा अगर टॉप है तो वो है karan johar। हर सेलिब्रिटी के साथ जिनका है गहरा रिश्ता, बॉलीवुड में जिन्होंने फिल्मों की लगाई है एक के बाद एक लाइन, जिन्होंने बॉलीवुड में कमाया है खूब नाम, टैलेंट की दुनिया में, बॉलीवुड की दुनिया में सबसे ज्यादा टैलेंट का लोहा अपनी फिल्मों के जरिए मनाने वाले, बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शंस के मामले में तमाम हिट फिल्में देने वाले, नाइन्टीज से लेकर आज ट्वेंटीज तक, जी हाँ, तीन दशक से जिस karan johar की फिल्म का राज चल रहा है वो karan johar अपनी जिंदगी में आखिर क्यों आज भी अकेले हैं? इस सवाल का जवाब खुद karan johar ने तो नहीं दिया, लेकिन उनके फैंस देते हैं। वेल, ट्रोलिंग का शिकार हो जाते हैं करण अपने अनमैरिड होने को लेकर, लेकिन जब अपनी friend, close friend Deepika Padukone की शादी की खास झलक karan johar ने देखी तो खुद karan johar से नहीं रहा गया। आपको बता दें, इंस्टाग्राम पर दीपिका और रणवीर की शादी की झलक देखने के बाद karan johar ने कहा, I too wanna get married, और उनका ये कहना वाकई तेजी से हो गया वायरल। फिर कमेंट में एक के बाद एक फैंस ने दे दिया जवाब, whom will you marry karan johar। और तो और उनकी शादी का मजाक बनाने के साथ उनके बारे में और भी बातें कहने लगे फैंस। लेकिन अब karan johar ने शादी को लेकर एक ऐलान तो किया है कि वो शादी करना चाहते हैं। ये गुड न्यूज तो है फैंस के लिए, तो इसके बारे में हम आपको बताएंगे आज खास रिपोर्ट में। जी हाँ, Next9news के इस खास रिपोर्ट में आपको बता दें, karan johar से फैंस ने शादी को लेकर मांग की, कौन होंगी उनकी दुल्हन, इस बारे में उन्होंने उनसे इच्छा जताई है जानने की। क्या karan johar इस सवाल का जवाब देंगे, जिन्होंने Twitter पर भी अपनी एक्साइटमेंट जताई दीपिका और रणवीर की शादी की झलक देखने के बाद कि जो भी लोग अनमैरिड हैं इस कपल को देखने के बाद, दीपिका रणवीर की शादी की झलक देखने के बाद सच में शादी के लिए खुद को जरूर से जरूर तैयार करेंगे। और करण ने खुद भी कह दिया इंस्टाग्राम पर कि वो शादी करना चाहते हैं। अब भाई इंतजार किस बात का, karan johar कर लीजिए आप शादी, क्योंकि आपकी शादी का इंतजार तो आज नहीं बल्कि सालों से बना है। यूं ही रूही और यश, यहाँ अपने बच्चों को भी एक माँ का प्यार चाहिए, जो माँ का प्यार आप दे देंगे शादी के बाद। हमें भी पूरी उम्मीद है, दुआएं हैं लोगों की कि करण अपने बच्चों की माँ को लेकर एक नया फैसला जरूर लेंगे। वेल, आपका फैसला क्या होगा ये तो हम जानेंगे। फिलहाल वक्त आ गया है इस प्रोग्राम, इस पैकेज का यहीं पर अंत करने का। तो इस खबर के साथ हम आपसे, आपसे लेते हैं इजाजत। देखते रहें आप हमारा चैनल Next9news, और इस, इसी के साथ साथ आप हमारे चैनल को फॉलो करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।